ओम। सुप्रभात प्रिय विद्यार्थियों, नैतिक शिक्षा की इस कक्षा में आप सभी प्यारे बच्चों का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, पाठ ग्यारह नैतिक शिक्षा का हमने पढ़ लिया, समझ लिया था और मुझे पूर्ण विश्वास है आप सभी बच्चों ने उस पाठ को फिर नोटबुक पे लिख लिया होगा। तो आइए आज हम पाठ बारह, राष्ट्रीय प्रार्थना। राष्ट्रीय प्रार्थना जो है सर्वहित प्रार्थना है, सभी के हित के लिए प्रार्थना की गई है। इस प्रार्थना को पढ़ेंगे, समझेंगे और इसके प्रश्नोत्तरों को करेंगे। आइए शुरू करें। राष्ट्रीय प्रार्थना पाठ बारह, सर्वहित प्रार्थना। ॐ आब्रह्मण ब्राह्मणो ब्रह्मवर्चसी जायताम्। आराष्ट्रे राजन्यः शूरा ईशभ्यो अतिव्याधि महारथो जायताम्। दोग्ध्री धेनुर्वोढा नड्वानाशुः सपति पुरन्धिर्योषा जिष्णुरथिष्ठा सभेयो युवास्य यजमानस्य वीरो जायताम्। निकामे निकामे नः पर्जन्योः वर्षतु फलवत्योः न औषधयः पच्यन्तां योगक्षेमो न कल्पताम्। ये थी राष्ट्रीय प्रार्थना जिसे हमने गा, गायन विधि द्वारा गाया। आइए इसकी व्याख्या, इसके अन्वय और अर्थ सहित समझने की कोशिश करें। बोलता है, ब्राह्मण स्वराष्ट्र में हो। ब्राह्मण परमात्मा को कहा गया है कि हे ब्राह्मण, हे ब्रह्मा, हे परमात्मा, हे भगवान, द्विज ब्रह्मा तेजधारी स्वराष्ट्र बोलता है, हमारे राष्ट्र में, हमारे देश में द्विज होता है, ब्राह्मण जो है वो कैसे हो? ब्रह्मा तेजधारी, ब्राह्मण जो है वो तेज धारी हो, अर्थात बहुत ही शक्तिशाली हो। जो भी ब्राह्मण है, जो भी लोग हैं हमारे देश के, वो कैसे हो? शक्तिशाली हो, तेजधारी हो। क्षत्रिय महारथी हो, और हमारे जो भी देश में क्षत्रिय हैं वो कैसे हो? महारथी हो, महान हो। अरिदल विनाशकारी, जो शत्रुओं के दल का, शत्रुओं के गुट का जो है वो विनाश कर सके, ऐसे हमारे देश के क्षत्रिय हो। होवे दधारू गोवे पशु अश्व अशुवाही, और बोलता है हमारे देश की जो गायें हैं वो दुधारू अर्थात दूध देने वाली हों। अश्व आशुवाही, और अश्व घोड़े जो हैं वो शक्तिशाली हों।
आधार राष्ट्र की हो नारी सुभग सदा ही। और इस देश की नारी जो है, स्त्री जो है, वो कैसी हो? आधार, राष्ट्र की आधार हो, अर्थात सौभाग्यशाली हो। बलवान सभ्य योद्धा, और इस देश के जो भी वीर योद्धा हैं वो बलवान हो। यजमान पुत्र होवे, और यजमानों के पुत्र अर्थात हम सभी की संतानें जो हैं वो क्या हो? शक्तिशाली हो। इच्छा अनुसार वर्षे पर्जन्य ताप धोवे। इच्छा अनुसार, अपनी इच्छा के अनुसार, पर्जन्य होता है बादल जो है वो वर्षे अर्थात वर्षा करे, अपनी इच्छा अनुसार बादल वर्षा करे। पर्जन्य ताप धोवे, और ये बादल क्या करे? ताप होता है गर्मी को धोवे अर्थात दूर करे। ये बादल जो है वो गर्मी की तपन को दूर करे। फल फूल से लदी हो अमोघ औषध सारी, और बोलता है ये सारी पृथ्वी, सारा संसार जो है औषधियों और वनस्पतियों से लदा रहे। हो योग क्षेमकारी, और सभी इस देश में क्षमा करने वाले हो। स्वाधीनता हमारी, और अपनी स्वाधीनता के बारे में सोचे, अपने देश के बारे में सोचे, अपने देश को स्वाधीन जो है, अपने अधीन जो है वो रखें, पराधीन दूसरों के अधीन अपने देश को ना होने दें। ये था पाठ बारह, इसकी व्याख्या। आइए इसके भावार्थ की ओर चलते हैं। बोलता है, हमारे स्वतंत्र भारत देश में जब ब्राह्मण, वैश्य, क्षत्रिय व शूद्र अपने कर्तव्यों को पूर्णतः पालन करेंगे, गोधन तथा अन्य उपयोगी पशुओं की सुरक्षा व वृद्धि की जाएगी, समय पर वर्षा होगी जिससे कि अन्न, वनस्पति तथा औषधि की कमी न हो, नारियों को पूर्ण सम्मान मिलेगा, यहाँ के नागरिक स्वस्थ व सभ्य होंगे, तब क्यों नहीं तब क्यों नहीं यह स्वाधीन भूमि हमारे लिए सार्थक व कल्याणकारी होगी, अर्थात अवश्य होगी। अगर सभी अपने समय अनुसार, अपने नियम अनुसार काम करेंगे तो ये हमा जो हमारी भूमि है, स्वाधीन जो है हमारी भूमि है, ये हमारे लिए कल्याणकारी होगी। तो ये था पाठ बारह, जिसे आप गायन विधि द्वारा भी गाएँगे, उसके अर्थ को समझेंगे और फिर इसके प्रश्नोत्तरों को फिर नोटबुक पे लिखेंगे। इसी के साथ हमारा ये आज का विषय यहीं पे समाप्त होता है। आप सभी का दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।